दोस्तों, हमने देखा कि अंग्रेजों के उस दौर में, अंग्रेजों की दासता के उस काल में शिक्षक की एक बड़ी भूमिका रही है। और आज एक बार फिर एक वो समय आ गया है जिसमें शिक्षक की भूमिका को रेखांकित किया जाना जरूरी है, क्योंकि देश और दुनिया में एक वो परिस्थितियां, वो स्थितियां बन रही हैं जिनमें हमने महसूस किया है कि अंग्रेजों का समय फिर आ गया है। आज हमारे शिक्षक की एक महती भूमिका इसमें हमें नजर आ रही है। दोस्तों, शहीद भगत सिंह ने अपनी मौत के पहले कहा था कि मेरी मौत देश और दुनिया को स्वाधीनता और समाजवाद का रास्ता दिखाएगी। शहीद भगत सिंह ने जेल की काल कोठरियों में अपनी आत्मकथा में लिखा है कि हम ऐसी आज़ादी नहीं चाहते जिसमें देश की सत्ता अंग्रेजों के हाथों से निकलकर इस देश के चंद पूंजीपतियों के हाथों में चली जाए। ये तो मात्र सत्ता का हस्तांतरण है। हम ऐसी आज़ादी चाहते हैं जिसमें देश की सत्ता अंग्रेजों के हाथों से निकलकर इस देश के किसान और कामगार के हाथों में आए, वही वास्तविक वास्तविक आज़ादी होगी। दोस्तों, बड़े निराशाजनक हालात हैं देश के। भगत सिंह का सपना सपना ही बनकर रह गया। आज़ादी का हस्तांतरण गोरे अंग्रेजों के हाथों से निकलकर काले अंग्रेजों के हाथों में आ गया। आज हम देख रहे हैं कि आज़ादी के समय देश का दो प्रकार का विभाजन हमें देखने को मिला, दो प्रकार का बंटवारा हमें देखने को मिला। एक बंटवारा धार्मिक उन्माद का रिजल्ट था, दूसरा बंटवारा व्यवस्था के सवाल को लेकर था। एक बंटवारा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के रूप में हमें देखने को मिला, दूसरा बंटवारा भारत और इंडिया के रूप में हमें देखने को मिला। सत्ता की चाबी इंडिया को मिली, शोषण, गरीबी, अशिक्षा, सामाजिक असमानता, गैर बराबरी, ये तमाम भारत के हिस्से में आई। जो ही सत्ता इंडिया के लोगों को मिली, भारत की जनता ने ये महसूस किया कि अब स्वराज आ गया है, ये लोग हमारी बेहतरी के लिए काम करेंगे। सदियों से जिस गैर बराबरी, जिस अशिक्षा, जिस आर्थिक असमानता, जिस शोषण का वो शिकार हो गए, हो रहे थे, उन तमाम समस्याओं का पटाक्षेप होगा। लेकिन सत्ता प्राप्ति के साथ ही इंडिया के लोगों ने संसाधनों का बंटवारा कर लिया। किसी के हिस्से में धर्मस्थल आए, किसी के हिस्से में खाने आई, कोई उद्योगपति बन गया, कोई मीडिया के मालिक बन गए, किसी ने सिस्टम पे कब्जा कर लिया। तो एक बहुत बड़ी जमात जिसने लोकतंत्र पर कब्जा करने के लिए पक्ष और विपक्ष बन गई, एक नई जमात दलालों और ठेकेदारों की निर्मित हुई। जो ही देश में सत्ता उनके हाथों में आई, भारत की जनता को उन्होंने सुनहरे सपने दिखाने शुरू किए और भारत की जनता ने उन सपनों को हकीकत में बदलना शुरू कर दिया। और देखते ही देखते आपने देखा होगा कि चमचमाती सड़कें, फ्लाईओवर, बांध, बिजली घर, हवाई अड्डे, रेलवे स्टेशन और वो तमाम विकास और उत्पादन के साधन जो भारत की जनता ने एक आवाज के साथ में निर्मित कर डाले। जब शहरीकरण की आवाज दी तो दोस्तों, भारत की जनता गांवों से चलकर झुग्गी झोंपड़ियों में रहकर शहरों में गगनचुंबी इमारतों का निर्माण कर डाला। और जब आत्म अनाज के आत्मनिर्भरता का सवाल आया तो इन्होंने सरकारी गोदाम में अनाज के ढेर लगा दिए। हमने इन इंडिया वालों का बड़ा आदर किया, सम्मान किया और इस उम्मीद के साथ में किया कि एक बहुत बड़ा चमत्कार होगा। उस चमत्कार की उम्मीद में हमने इनसे बहुत बड़ी उम्मीदें की, लेकिन तिहत्तर साल बाद में आप देख रहे हैं कि शिक्षा और चिकित्सा तो दूर, पिछले दो महीनों में नजारा देखा एक बहुत बड़ा वर्ग जो रोटी, कपड़ा और मकान से भी अछूता है, उसके लिए भी वो तरस रहा है।
मानव विकास सूचकांक के जहाँ तक सवाल है, एक सौ नवासी देशों के सर्वे में भारत का नंबर एक सौ उनतीसवें स्थान पे है। हम किस प्रकार के भारत और इंडिया की बात कर रहे हैं, हम किस प्रकार की व्यवस्था में जीत जी रहे हैं, ये सवाल आज हमारे सामने मुंह बाए खड़ा है। और कैसे हालात हुए, तमाम चीजें हमने इन दो ढाई महीनों में देखी हैं। कोविड नाइन्टीन की जो महामारी आई, उसमें हमारे आकाओं की भी पोल खोली, और जब जो हम विश्व की बड़ी महाशक्ति बनने का दावा कर रहे थे, जो देश के हालात आज हमारे सामने आए, वो निश्चित निश्चित रूप से हमें झकझोर रहे हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार देश में 45 करोड़ छप्पन लाख मजदूर थे, जिनमें से 40 करोड़ मजदूर असंगठित क्षेत्र से थे। दोस्तों, इसमें कैमरा ठीक कर। दोस्तों, हमने देखा कि इस दो ढाई महीने में उस मजदूर की क्या हालत हुई, कैसे कैसे नज़ारे हमें देखने को मिले, किस प्रकार के मंजर हमें देखने को मिले। इस देश के मजदूर ने क्यों इस देश के मजदूर ने ऐसी ऐसी यातनाएँ सही हैं और ऐसी स्थिति में सही हैं, कुछ हर चीज का निर्माण किया। आलपिन से लेकर हवाई जहाज का इसने निर्माण किया और उसके बावजूद महसूस किया कि हजारों हवाई जहाज हवाई अड्डों पे लैंड कर रही थी, हजारों रेलगाड़ियाँ रेलवे स्टेशनों पे खड़ी थी, लाखों बसें बस डिपो में खड़ी थी, लेकिन हिंदुस्तान का मजदूर किस हालत में हिंदुस्तान की सड़कों की लंबाई के हजारों किलोमीटर की यात्रा पैदल, रिक्शा या ट्राई साइकिल से करने के लिए मजबूर हो रहा था। दोस्तों, बड़ी अफसोस
अच्छा।
कि जहाँ
आ रहा था।
हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान के बंटवारे के समय भी इतना बड़ा पलायन हमें देखने को नहीं मिला, हमारे पुरखों को देखने को नहीं मिला।
हमने महसूस किया, हमने वो नज़ारे देखे जहाँ अपने बूढ़े पिता को कंधे पे बिठा के, पीठ पे बिठा के, अपनी बूढ़ी माँ को साइकिल पे बिठा के हजारों किलोमीटर का सफर वो मजदूर तय कर रहा है। अपने गोद में लिए हुए बच्चों को लेकर कुचली गट्ठी रख के वो मजदूर, वो महिला जो जननी के रूप में भारत माता का नजारा हमें देखने को मिला। दोस्तों, ये तमाम स्थितियां हमें बाध्य कर रही हैं कि हम किस प्रकार की आज़ादी, किस प्रकार के लोकतंत्र में जी रहे हैं। यहाँ ये व्यवस्था का सवाल पैदा होता है कि आखिर क्यों, क्या वो देश का मजदूर इस लोकतंत्र का भागीदारी नहीं? क्या इस देश के विकास में उसका योगदान नहीं? आज वो बेगाना हो गया है। विश्व बैंक और सीडीएस के आंकड़े बताते हैं कि भारत में पांच से छह करोड़ प्रवासी मजदूर हैं, माइग्रेंट लेबर हैं। लेकिन दोस्तों, आज से पांच हजार साल पूर्व एशिया और यूरोप के विभिन्न क्षेत्रों से ऐसे लोग भारत में आए। शक, कुषाण, हूण, मंगोल, गुर्जर, आर्य, तुर्क, तमाम जातियां यहां आई, भारत में समाहित हो गई। भारत की संस्कृति को उन्होंने अपनाया और भारत में आत्मसात हो गए। लेकिन तिहत्तर साल की आजादी के पश्चात इस देश में, इस देश के निर्माण में जिसके पुरखों का योगदान रहा है, जिस मजदूर का योगदान रहा है, आज हम उसको माइग्रेट लेबर कह रहे हैं। ये उसकी बहुत बड़ी तौहीन है। ये लेबर याचक नहीं है। इसके साथ में की गई जाति हिंदुस्तान के साथ में जाती है। इसके, इसका अपमान हिंदुस्तान के साथ, हिंदुस्तान का अपमान है। हमने देखा कि जब मजदूर सड़कों पे जा रहा था, पुलिस या जुल्म उस पे डंडा बरसा रहे थे, और जब उनसे बचते हुए उसने रेल की पटरियों का मार्ग चुना तो रेल की पटरियों ने भी उसको राहत प्रदान नहीं की।
और औरंगाबाद में 16 मजदूरों को मौत की नींद सुला दिया। ये तमाम चीजें हमें साथियों झकझोर रही हैं। आज हम देख रहे हैं कि कार्ल मार्क्स ने कहा था कि मजदूर का कोई देश नहीं होता, मजदूर के लिए देश की सीमाएं नहीं होती। आज इस ढाई महीने में कार्ल मार्क्स की वो बात सही सिद्ध हो है। लोग उसको मक्खी की तरह फेंक देते हैं और ये हालात आप और हम सबने देखी है। दोस्तों, ऐसे ऐसे मंजर, ऐसी ऐसी घटनाएं इस ढाई महीने में हमने देखी जो दिल को दहला देने वाली है। मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पर आपने देखा होगा कि भूख से तड़पती हुई एक महिला मौत के आगोश में सो जाती है और उसके शरीर पर पड़ी हुई कंबल से उसका डेढ़ साल का बच्चा खेल रहा है। उसको यह एहसास ही नहीं कि मेरी माँ अब कभी भी मेरे को बेटा कह के नहीं पुकारेगी, मेरी माँ की साँसें रुक गई हैं, मेरी माँ इस दुनिया में नहीं रही। लेकिन संवेदनहीन सरकारों ने किस प्रकार की व्यवस्थाएँ की वो हमारे सबके सामने है। दोस्तों, एक वीर बेटी की घटना भी आपने देखी होगी। गुरुग्राम से लेकर दरभंगा तक का 1200 किलोमीटर का सफर 13 साल की एक बेटी ने इस लॉकडाउन के दौरान अपने बूढ़े पिता को बैठाकर पूरा किया। गुरुग्राम में रहने वाला वो मोहन पासवान, जिसका पैर फ्रैक्चर हो जाता है और जब लॉकडाउन में घर जाने की बात आती है तो ट्रक वाले ने 6000 रुपया किराया मांगा। उसकी जेब में पैसे नहीं थे और ऐसे हालात में बेटी ने 1000 रुपये में साइकिल खरीदी और ज्योति ने अपने पिता मोहन पासवान को उस पिछली सीट पे बिठाकर दरभंगा तक का 1200 किलोमीटर का सफर तय किया।
अंबाला से पीलीभीत जाने वाला मजदूर रामरतन, जिसका चार वर्षीय बेटा रास्ते में खत्म हो जाता है, अपने बे, बेटे की डेड बॉडी को कंधे पर रखकर तेज गति से पैदल चलता हुआ रामरतन सैकड़ों किलोमीटर दूर अपने घर पहुँचता है। इस डर के मारे पहुँचता है कि पुलिस रोक लेगी, बेटे का पोस्टमार्टम करे, करेंगे और चौदह दिन तक मेरे को क्वारंटाइन किया जाएगा। दोस्तों, दिल्ली में रहने वाला वो राम पुकार पंडित, जिसके घर में आठ साल बाद में बच्चे की किलकारी सुनाई दी थी, लेकिन आठ माह बाद में ही वो बेटा नींद की आगोश में सो गया। पत्नी घर में अकेली थी, उसको संभालने वाला कोई नहीं था। एक तरफ़ बेगूसराय में उसकी पत्नी बेसुध पड़ी है, दूसरी तरफ़ दिल्ली की सड़कों पर राम पुकार बिलखता हुआ फूट फूट कर रो रहा है, प्रशासन से अपने गाँव जाने की गुहार कर रहा है। यही नहीं दोस्तों, ऐसी घटना भी हमें देखने को मिली जो दुनिया में हमें शर्म है। जिस महाशक्ति का हम दावा कर रहे हैं, जिस विश्व गुरु होने की बात कर रहे हैं, जिस संस्कृति की हम बात करते हैं, वो तमाम चीज़ें उस, वो घटना हमें शर्मसार करती है। दोस्तों, वो मेरी बहन गणेशी और शकुंतला, जो इस लॉकडाउन के दौरान इस हिंदुस्तान की सड़कों पे पैदल सफ़र कर रही थी, अपने घर की तरफ़ हज़ारों किलोमीटर की यात्रा करने के लिए विवश हो रही थी। उस समय एक ऐसा नज़ारा हमें देखने को मिला। दोस्तों, इंडिया के लोगों की बीबी जब प्रेग्नेंट होती है तो साथियों बेड रेस्ट करती है। और जब प्रसव पीड़ा होती है, लेबर पेन होता है उसके, तो किसी अच्छे हॉस्पिटल में उसको एडमिट किया जाता है। कोई अच्छा डॉक्टर उसकी डिलीवरी करवाता है। लेकिन गणेशी और शकुंतला, जिसने इस हिंदुस्तान के निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका निभाई, उसके लिए काली सड़क ही तो हॉस्पिटल होता है, ये काली सड़क ही लेबर रूम होता है। उसका पति डॉक्टर होता है, खुद नर्स बनके अपने बेटे का नाल काटती है और सड़क पर बिखरा हुआ वो खून हमारी सभ्य समाज को झकझोर रहा है कि हम किस जमाने में जी रहे हैं। तिहत्तर साल बाद में ये हालात आज इस देश में हमें देखने को मिल रहे हैं। इससे बड़ी शर्म की बात हमारे लिए तो कम से कम और हो नहीं सकती। और यही नहीं, दो घंटे बाद में वो दोनों बहनें अपने लाडले को चिथड़े में पलेट कर, आंचल में छुपाकर अपने सफर को तय करने के लिए पैदल ही रवाना होती हैं। हम किस इंडिया और भारत की बात करते हैं? दोस्तों, इनके साथ ही ऐसी घटनाएँ भी हमने देखी हैं जिन घटनाओं में हमें कुछ अच्छा एहसास हुआ है, कुछ अच्छे संकेत मिले हैं। हमारी संस्कृति, ऐसा महसूस हो रहा है कि हमारी संस्कृति लौट के आई है। शिवपुरी में जब मजदूरों से भरा हुआ एक ट्रक जा रहा था, मजदूर अमृत की अचानक तबीयत बिगड़ जाती है। कोरोना के भय से ड्राइवर ने उसको वहीं उतार दिया। लेकिन दोस्तों, उसका दोस्त याकूब उसके साथ उतरता है। याकूब अमृत का सर अपनी गोद में लिए हुए लोगों से मदद की गुहार करता है, लेकिन अफसोस कि वो अमृत को नहीं बचा पाता है। याकूब फूट फूट के रो रहा है। यही नहीं, अपने ही राज्य में जोधपुर के क्वारंटाइन सेंटर पर गयूर अहमद नाम का 40 वर्षीय विकलांग युवक की दोस्ती 28 वर्षीय अनिरुद्ध झारे के झारे से होती है। 14 दिन बाद में जब क्वारंटाइन सेंटर से उनको छुट्टी मिलती है और गयूर अहमद अपनी ट्राई साइकिल निकालकर अपने घर के लिए रवाना होता है, तो साथियों अनिरुद्ध झा उसके पीछे पीछे चलता है। वो अपने दोस्त को अकेला नहीं जाने देता है। गयूर अहमद के मना करने के बाद में भी 350 किलोमीटर का सफर मुजफ्फर तक, मुजफ्फरपुर तक का सफर पांच दिन और पांच रात ट्राईसाइकिल के पीछे पैदल चलता हुआ उसके घर तक छोड़ आता है। साथियों, ये दृश्य हमारे उन राजनेताओं के धार्मिक उन्माद, जो धर्म और जाति और संप्रदाय और गोत्र के नाम पर राजनीति करते हैं, जो समाज में नफरत पैदा करते हैं, उनके ऊपर एक करारा तमाचा है। वो हमें सोचने के लिए बाध्य करते हैं कि आज भी हमारे में भाईचारा है, लेकिन वोटों के भूखे भेड़िए हमारे भाईचारे को तोड़ने का काम करते हैं। इसलिए कुछ अच्छे संकेत भी इस दौर में हमें देखने को मिले। दोस्तों, आज भारत की जनता को तय करना है कि हम किस दौर में और किस हालात में जी रहे हैं। कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में लिखा है कि युद्ध और महामारी राजा के लिए फायदे का सौदा होता है। उसका डर दिखाकर वो जनता में भय पैदा करता है, बड़े टैक्स लगाता है, टैक्स का बड़े हिस्से से अपना खजाना भरता है और बाकी अपने कुशामदगारों में बांट देता है। और ये प्रत्यक्ष में हमने देखा है। इस महामारी का भय दिखाकर ये राज सत्ता भी नहीं चुकी है। राज सत्ता ने हमारे वेतन को स्थगित किया है, हमारे डीए को फ्रीज किया है और जनता पे अनेक टैक्स लगाए हैं। इसलिए आज हमें ये तमाम चीजें सोचने के लिए बाध्य कर रही हैं। साथियों, लोकतंत्र में हम मतदान करके बहुत खुश होते हैं, परिणाम आते आने के बाद में खुशियां मनाते हैं, पटाखे छोड़ते हैं और ये महसूस करते हैं कि मेरे वोट वोट से राज सत्ता का निर्माण हुआ है, वोट ने प्रधानमंत्री बनाया है, मेरे वोट ने मुख्यमंत्री बनाया है। लेकिन दोस्तों, हकीकत में यह हमारी बहुत बड़ी भूल है, क्योंकि चुनाव के ठीक एक दो साल पहले हमारे कारपोरेट घराने, हमारे पूंजीपति घराने अपने आज्ञाकारी भक्त, भक्त का चेहरा चुनते हैं और मीडिया के सामने कुछ चांदी के टुकड़े डालते हैं। मीडिया में उस चेहरे का महिमा मंडन किया जाता है, उसको महामानव बनाया जाता है और चुनाव के वक्त एक बड़े विकल्प के रूप में उसको परोसा जाता है। चुनाव के वक्त धार्मिक उन्माद, जाति, धर्म और संप्रदाय के नाम पर जनता को इमोशनल कर चुनावी बेतरणी को पार किया जाता है और उसके बाद में जब राज सत्ता पे कब्जा कर लिया जाता है तो देश की भोली भाली जनता तो ये महसूस करती है कि लोक कल्याण के काम करेंगे, हमारे हित में काम करेंगे। लेकिन साथियों, ये राज सत्ता पे बैठे लोग लोक कल्याण के लिए काम नहीं करेंगे, पूंजीपति के मुनाफे के लिए काम करेंगे। और राज सत्ता का मुखिया पूंजीपति के नोट छापने की मशीन के प्रिंटर के रूप में काम करता है। इसलिए बड़ी पैनी नजर से, बड़ी पैनी समझ से हमें इन तमाम चीजों को समझने की आवश्यकता है, इस पे मंथन करने की आवश्यकता है। अन्यथा तो साथियों हमें इतिहास माफ नहीं करेगा और हम हमें वहीं ला पटकेगा जहां से हमने शुरुआत की थी। आज आपने देखा होगा कि इस देश के एक प्रतिशत लोगों के पास में 300 लाख करोड़ रुपए की संपत्ति है। और हम देखते हैं कि जिस देश का राजा व्यापारी होता है उसकी प्रजा भिखारी होती है। आज आपके सामने है कि 90 साल पूर्व जब विज्ञान के क्षेत्र में सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार मिला था, आज 90 साल बाद में हमारे हाथ खाली हैं। दुनिया की टॉप 100 यूनिवर्सिटी में भारत भी की एक भी नहीं है, लेकिन अरबपतियों की सूची में हम चौथे स्थान पे आते हैं। देश के 100 अमीरों में 17 भारतीय हैं। लेकिन आज जो राजसत्ता का चरित्र हमारे सामने है वो मुनाफा कमाना ही इनका एकमात्र उद्देश्य रह गया है। मुनाफे के लिए उन्होंने प्रकृति का दोहन किया, जमीन, जंगल और जल का दोहन किया और मानव के श्रम का दोहन किया। इनका एकमात्र उद्देश्य सिर्फ मुनाफा कमाना है। ये लोग मानवता के लिए काम करने वाले लोग नहीं हो सकते। और आज जितनी भी दुनिया में जो समस्याएं हम देख रहे हैं वो तमाम समस्याएं सिर्फ उसकी जड़ यदि हमें नजर आएगी तो उसमें सिर्फ मुनाफा नजर आएगा। मुनाफे के लिए चाहे वो महामारी हो, चाहे आर्थिक मंदी हो, चाहे मानव विकास सूचकांक हो, चाहे गरीबी हो, चाहे बेरोजगारी हो, चाहे भ्रष्टाचार हो, ये तमाम की जो जड़ है वो मुनाफा है। इसलिए साथियों, मेरा आप तमाम से निवेदन है कि इन तमाम नीतियों को हमें समझने की आवश्यकता है।
इन तीन नीतियों पे विचार करने की आवश्यकता है, इन नीतियों पे मंथन करने की आवश्यकता है। यही भारत और इंडिया का अंतर हमें नजर आ रहा है। आज भारत की जनता को तय करना है कि दो प्रतिशत लोगों को बचाना है या देश को बचाना है, धार्मिक पाखंड से लूटी हुई संपदा को बचाना है या भूख और भय से तड़पती हुई मानवता को बचाना है, चंद धनपतियों और पाखंड के रखवालों को बचाना है या देश की जनता को बचाना है। ऐसा लग रहा है कि मजदूर मुर्दा होकर सड़कों पे पड़े हैं और गिद्ध टीवी स्टूडियो से लेकर लुटियन के बंगले तक कब्जा किए हुए बैठे हैं। दोस्तों, कोई धर्म देश नहीं होता, कोई पार्टी भी देश नहीं होती, कोई व्यक्ति भी देश नहीं होता। देश 135 करोड़ नागरिकों से बना है, इसलिए देश की परिभाषा अलग है। और भारत गुलामी के आगोश में क्यों आया? यही कारण है, यही कारण था कि भारत में जो सिस्टम बना उस सिस्टम का बंटवारा कर दिया गया। रक्षा का टेंडर किसी और के पास, पूंजी किसी और के हिस्से में आई। तभी तो जब बाबर तोपखाना लेकर भारत आए तो धन मंदिरों में था और क्षत्रियों के हाथों में जंग लगी तलवारें थी। धर्म के नाम पे इस देश ने बंटवारे का दंश भी झेला है। इसलिए साथियों, हमें इन तमाम नीतियों के सवाल पे मंथन करने की आवश्यकता है। आज हमारे जहन में कई प्रकार के सवाल खड़े हो रहे हैं, उनका जवाब भी मिल रहा है, लेकिन हम मूक दर्शक बने हुए हैं। हमारा चिंतन खत्म हो गया है। अभी हम दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक गौरव गाथा ही पढ़ रहे हैं। अभी हमने अपने लोकतांत्रिक मूल्यों पर हमलों से आंखें मूंद रखी हैं। अभी हमने अपने न्याय व्यवस्था के पतन का अंदाजा नहीं किया है। अभी हमें इस बात का अनुमान नहीं है कि हमारी आजादी, हमारी अपनी आजादी किस पूंजी की जकड़न में कर आ रही है। अभी हमें यह भी याद नहीं कि आज हम जिस स्वतंत्रता के गीत गा रहे हैं वो किन कुर्बानियों से हासिल हुई थी।
अभी दम सिर्फ़ मजदूर का घुट रहा है। मॉब लॉन्चिंग सिर्फ़ दलित की हो रही है, अल्पसंख्यक की हो रही है। अभी जेल में वे हैं जो असहमत हैं। अभी हमें लोकतंत्र का गला घोंटे जाने की साजिश का एहसास नहीं हो रहा है। अभी किसान और मजदूर का खून और पसीना केवल टीवी चैनल की खबरों के रूप में हम देख रहे हैं। अभी हमने अपनी तर्क शक्ति को, अपने इंसानी संवेदनाओं को, अपने सवालों को एक ऐसी चेतना सुनने, जकड़न के हवाले कर दिया है, जिसमें आज़ादी आसान नहीं है। अभी तो हम ऐसे गौरव गाथाओं में, ढपली के राग में अपने गीत गा रहे हैं, जिनका परिणाम क्या आएगा हमें एहसास भी नहीं है। जरा अपनी संवेदनाओं को कुरेद कर देखिए, जरा अपनी चेतना को झकझोरिए, जरा अपने विवेक को काम में लीजिए, स्वतंत्रता को महसूस कीजिए और सोचिए कि ये स्वतंत्रता किस कीमत पर हासिल हुई थी और हम कितनी आसानी से बिना सवाल किए खुद को अविवेक की भीड़ का हिस्सा बनाते जा रहे हैं। दोस्तों, आज हमारी स्वतंत्रता की मॉब लॉन्चिंग हो रही है। सोचिए कि विज्ञान, तर्क, सद्भाव, भाईचारा, प्रेम, आस्था के रंग, रंगों में रंगी हमारी संस्कृति को कुचलकर कैसे हम अपनी आज़ादी को बचा पाएँगे, ये हमारे बीच में कई एक सवाल आज हमारे सामने हैं। अभी दम सिर्फ़ मजदूरों का घुट रहा है, अभी मॉब लॉन्चिंग सिर्फ़ दलितों की हो रही है। इस पे हमें निश्चित रूप से मंथन करने की आवश्यकता साथियों, यदि शिक्षा के सवाल पे हम बात करें तो साथियों, शिक्षा लोक कल्याण का क्षेत्र था, लेकिन आज हमारी सरकारें इसमें एक बहुत बड़ा मुनाफा देख रही हैं, इसको लाभ हानि के तराजू पे तोल रही हैं। और हमने महसूस किया कि यदि हम इस पे चिंतन करते, मंथन करते तो उस समय समस्या का समाधान हो सकता था, लेकिन हमने उस प्लानिंग को समझा ही नहीं। एक बड़ी साजिश के रूप में इस सेटअप को, सिस्टम को अपने ही लोगों के द्वारा बर्बाद करवाने का प्रयास किया गया। जिस समय नब्बे से पहले हमारी स्कूलों का सेटअप बहुत शानदार था। अंधाधुन निजी स्कूलों को मान्यताएँ जारी की गई। हमारे ही लोगों ने स्कूलें चलाई। वो मौन होकर देखते रहे। हमारे ही लोगों ने मान्यता प्रदान की। हमारा नामांकन प्रभावित हुआ। निजी स्कूलों ने मीडिया को विज्ञापन देना शुरू किया। मीडिया ने सरकारी स्कूलों के प्रति नकारात्मक वातावरण बनाना शुरू किया। हम नहीं समझे। और जब मीडिया की बात समाज तक पहुँची तो समाज भी उससे प्रभावित हुए बिना नहीं रहा। लेकिन जब दूसरा चरण शुरू हुआ और छोटी स्कूलों की जगह बड़ी स्कूलों ने लेनी शुरू की तो वही हालात हुए कि एक बड़ी मछली छोटी मछली को खाती है, उसको भोजन बनाती है। गाँव की छोटी स्कूलें, शहरों की छोटी स्कूलें बंद होना शुरू हुई। आज बड़ी बड़ी स्कूलें चल रही हैं। लेकिन अब जो तीसरा चरण आने वाला है, ये इन बड़ी स्कूलों के लिए भी खतरा है, क्योंकि ये भी अब नहीं टिक पाएँगी। तीसरे चरण में स्कूलें अंबानी, अडानी, मोदी, सिंघानिया ऐसे बड़े ग्रुपों की चलेंगी, क्योंकि ये एक बड़ा मुनाफे का सौदा है। और एक बड़ी वेल प्लांट एक कार्यक्रम चलाया जा रहा है और उसका हिस्सा इस देश की भोली भाली जनता बन रही है। और जब इस पूरे सिस्टम पे इस बड़े घरानों का कब्जा हो जाएगा, उस दिन साथियों हालात आपके सामने हैं। उस दिन शिक्षा एक रिचार्ज कंपनी बन के रह जाएगी। जिस तरह से हम टीवी का, मोबाइल का रिचार्ज करवाते हैं, हमारी जेब में जितना पैसा होता है उतने रुपए का रिचार्ज होता है, उतने समय का रिचार्ज होता है। जिसकी जेब में जितना पैसा होगा वो उतने पैसे का रिचार्ज कराएगा, उस प्रकार की शिक्षा लेगा। और जिसके जेब में पैसे नहीं होगा, पैसे नहीं होंगे, वो भेड़ बकरियाँ चराने के लिए विवश हो जाएगा। एक वही समय फिर आने वाला है। इसके ऊपर हमें चिंतन करने की आवश्यकता है दोस्तों, उसके ऊपर हमें मंथन करने की आवश्यकता है। आज हम देख रहे हैं कि मधुशालाएँ खोली जा रही हैं, लेकिन स्कूलों में प्रयोगशालाएँ नहीं खोली जा रही हैं। किताबें नहीं, टैंक खरीदे जा रहे हैं। मानव का स्तर कार खरीदने से नहीं बढ़ता, किताब पढ़ने से बढ़ता है। हमें विज्ञापन की जरूरत नहीं, विज्ञान की जरूरत है।
तो साथियों, हम देख रहे हैं हमारी शिक्षा भी इस साजिश का शिकार बनती जा रही है। हमारी सरकारें डिजिटल इंडिया की बात करती हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि सैंतीस प्रतिशत स्कूलों में बिजली के कनेक्शन नहीं है, कंप्यूटर शिक्षक नहीं है। हम किस डिजिटल इंडिया की बात करते हैं? इस पॉलिटिक्स को हमें समझने की आवश्यकता है, क्योंकि साथियों शिक्षा एक राजनीतिक सवाल है। शिक्षा पर हर वक्त राज्य ने राजनीति की है। डेमोक्रेटिक स्टेट है तो डेमोक्रेटिक एजुकेशन भी हो, लेकिन आज देश में रिसर्च फेलोशिप के नाम पे मात्र निन्यानवे करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं, लेकिन हमारे पीएम साहब की हवाई यात्रा पर 250 करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं। इस गणित को हमें समझने की आवश्यकता है। साथियों, इस सिस्टम को एक बड़ी साजिश के तहत बर्बाद किया गया, हमें गैर शैक्षणिक कार्यों में झोंका गया, हमारे शिक्षक का अधिकांश समय गैर शैक्षणिक कार्यों में बीता, समाज में एक नकारात्मक माहौल बना। और आपने देखा होगा कि एक बड़ी बीमारी बीएलओ की, जो चुनाव से संबंधित कार्य, एडिशनल कार्य हो सकता है। हम कहते हैं कि आरटी में जो नॉर्म्स हैं, चुनाव, जनगणना और प्राकृतिक आपदा के समय हमारा शिक्षक पूरी ईमानदारी के साथ में काम करने के लिए तैयार है, लेकिन वर्ष पर्यंत चलने वाली वो खुजली जिसने शिक्षा की कड़ी को सबसे कमजोर किया है, इससे पीछा छूटना बहुत जरूरी है, क्योंकि साथियों इस गैर शैक्षणिक कार्यों ने समाज में एक उपेक्षा का माहौल पैदा किया है। हमारे पास में जो बच्चा आता है वो किस परिवेश का आता है ये पता है हमें कि या तो हमारे पास में अभाव में आता है या प्रभाव में आता है। लेकिन जिस प्रकार से मीडिया ने एक बड़ी प्लानिंग से हमारे शिक्षक के प्रभाव को कम करने का काम किया, उससे भी हमारा नामांकन प्रभावित हुआ। साथियों, इन तमाम साजिशों को आज हमें देखने की आवश्यकता है, समझने की आवश्यकता है। हम देखते हैं आज कि भारत के मंदिरों में 300 टन सोना है, भारत के भारत के धार्मिक स्थलों में 300 टन सोना है। और यदि सरकार की इच्छा शक्ति हो तो इस 300 टन सोने से इस देश में शानदार स्कूलों और अस्पतालों का निर्माण किया जा सकता है, जो इस महामारी में आपने महसूस किया है कि इस महामारी के दौर में सबसे ज़्यादा जनता की सेवा में ये के लोग थे। इसलिए इस सिस्टम को समझने की आवश्यकता है। दोस्तों, क्यूबा के राष्ट्रपति फिदेल कास्त्रो ने जब पूरी व्यवस्था उसके खिलाफ खड़ी थी और जज ने जब उसको सुनने का मौका दिया तो साथियों, उसके अंतिम शब्द थे कि इतिहास एक दिन मेरे को सही सिद्ध करेगा, और ये हुआ भी। इसलिए यदि हमारा आत्मबल मज़बूत है, हम इस सिस्टम को समझते हैं, हमें नीतियों की पहचान है, तो निश्चित रूप से हमें भीड़ का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। हम इस भीड़ से अलग होकर समाज में एक अलग प्रकार की भूमिका निभाएँ, क्योंकि भगत सिंह ने कहा था कि जेल और थाने संघर्षशील लोगों के, क्रांतिकारियों के धर्मस्थल होते हैं। और उन्होंने ये भी कहा था कि जब तक मानवता के, मानवता पे जुल्म होंगे, जब तक गरीब के साथ अन्याय होगा, हमारा संघर्ष खत्म नहीं होगा। और भगत सिंह का जो संघर्ष था वो हमें एक मैसेज दे रहा है, हमें एक मजबूती प्रदान कर रहा है। और सवाल भगत सिंह ही नहीं, बाबा साहब अंबेडकर, जिन्होंने इस देश में एक इस प्रकार की बुनियाद रख दी जिस पर आप और हम उस बुनियाद पर खड़े रहकर आज बोल सक, बोल रहे हैं, लिख रहे हैं। एक इस प्रकार का इतिहास का उन लोगों ने निर्माण किया। इसलिए मेरा तो आप तमाम लोगों से एक ही निवेदन है कि हमें इस राजसत्ता की नीतियों को समझना है। ये सरकारें अपनी नहीं हो सकती।
ये सरकारें एक वर्ग विशेष की सरकारें हैं जो हमारे में फूट पैदा करने का काम करती हैं, हमें लड़ाने का काम करती हैं। धर्म और जाति के नाम पर, गोत्र और क्षेत्र के नाम पर हमारी ताकत को कमजोर कर रही हैं। इस बात को हमें बारीकी से समझने की आवश्यकता है, क्योंकि देश और दुनिया का पूंजीपति अपने हकों के लिए एक है, अपने हितों के लिए एक है। उसका एकता देखने लायक है। उसने इतिहास से सबक लिया है। 1600 ईस्वी में जब ईस्ट इंडिया कंपनी इस देश में आई थी, अपना व्यापार शुरू किया था, तो उसने महसूस किया कि यदि इस मुनाफे को बढ़ाना है तो हमें राज सत्ता पे कब्जा करना पड़ेगा, क्योंकि राज सत्ता की नीतियों के फलस्वरूप ही हम मुनाफे में बढ़ोतरी कर सकते हैं। और उन्होंने राज सत्ता पे कब्जा करके दिखा भी दिया। उस इतिहास के अनुभव को दुनिया की पूंजीपति सरकारें, दुनिया के कारपोरेट घराने उस अनुभव को काम में ले रहे हैं। और आज आप देख रहे हैं कि पूंजीपति राजसत्ता का गठजोड़ है, वो हमारे सामने है। हमें सिर्फ बेवकूफ बनाया जा रहा है, हमें सिर्फ लॉलीपॉप देने का काम किया जा रहा है। इसलिए यदि भगत सिंह के विचारों से आप सहमत हैं, भगत सिंह के नीतियों से आप सहमत हैं, तो साथियों निश्चित रूप से हमें पैनी समझ रखते हुए, पैनी नजर रखते हुए हमें अपनी समझ भी बनानी पड़ेगी और उस समझ को लेकर हमारे इस कमेरे समाज में भी हमें जाना होगा, हमारे समाज को भी जगाना होगा, हमारे समाज में एकता बढ़ानी होगी। हमें तमाम इमोशनल बातों पे जिस प्रकार से ये लोग आपस में लड़ाने का काम कर रहे हैं, भिड़ाने का काम कर रहे हैं, हमारी एकता को तोड़ने का काम कर रहे हैं, इसको हमें समझना पड़ेगा। हमें एक बड़ी सोच के साथ में हमें काम करना पड़ेगा। इसी आशा और विश्वास के साथ में निश्चित रूप से हमारा संघर्ष कामयाब होगा, हम जीतेंगे, राजसत्ता के दलाल हारेंगे, पूंजीवादी ताकतें हारेंगी। ये सिस्टम पे जो कब्जा करने वाले लोग हैं उनका पतन होगा। किसान मजदूर कर्मचारी एकता एक नया इतिहास रचेगी। आने वाले वक्त में मानवता जिंदा रहेगी और शोषण करने वाली ताकतें हारेंगी। धन्यवाद साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद। इंकलाब जिंदाबाद।